कुल्लू के मणिकर्ण में रविवार देर रात को पंजाब के पर्यटकों ने हुड़दंग मचाया। पंजाब के लोगों ने हाथ में डंडे लेकर रास्ते में जो भी दिखा उसके साथ मारपीट करनी शुरू कर दी। इस दौरान 5 लोगों को चोटें भी आई हैं। इतना ही नहीं, इन पर्यटकों ने 12 गाड़ियों को पत्थर मारकर उनके शीशे भी तोड़ दिए। एक गाड़ी के सभी शीशे तोड़कर भारी नुकसान पहुंचाया। कई घरों पर पत्थर भी फेंके। प्रत्यक्षदर्शियों के अनुसार पंजाब के लोग हाथ में डंडे लेकर चलते नजर आए। इन लोगों ने रात को बाजार में दहशत का माहौल बनाया। इनको रास्ते में जो भी मिला उसकी पिटाई कर डाली और पूरे रास्ते में शोर मचाना शुरू कर दिया। बोतलें तोड़ी और हाथों में ईंट लेकर रास्ते में जो भी दिखा उस पर हमला कर दिया। यही नहीं, लोगों के घरों में पत्थर फेंके और कई मकानों को क्षतिग्रस्त कर दिया। आपको बता दें कि हिमाचल पुलिस ने सोमवार को प्रेस विज्ञप्ति जारी करके इसे अफवाह बताया है। पुलिस ने कहा है कि कृपया झूठी खबरों और अफवाह फैलाने वालों के बहकावे में न आए। पुलिस महानिदेशक हिमाचल प्रदेश संजय कुंडू और पुलिस महानिदेशक पंजाब गौरव यादव की इस घटना को लेकर बातचीत हुई है।
अब पाएं अपने हिमाचल की खबरें और न्यूज अपडेट्स व्हाट्सएप पर। Local Live हिमाचल का व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए व्हाट्सएप ग्रुप के लिंक पर क्लिक करें। न्यूज अपडेट अपने व्हाट्सएप पर।